आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Mom Dad And Baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं high protien breakfast के बारे में। नाश्ते को दिन के सबसे अहम आहार के रूप में माना जाता है, लेकिन अगर आप फिर भी किसी से पूछेंगे कि आपने नाश्ता किया है तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं मैंने नाश्ता नहीं किया है। अगर आप सोच रहे हैं कि सुबह का नाश्ता क्यों ज़रूरी है तो आपको बता दें कि दिन का सबसे अहम आहार आपके द्वारा किया गया नाश्ता है। नाश्ता करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं क्योंकि यह आपको पूरे दिन के लिए ऊर्जा प्रदान करता है। अगर आप नाश्ता छोड़ देते हैं तो आप लंच में ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं और यह वज़न को बढ़ाने का काम करता है। नियमित रूप से ऐसा करने से आपका शरीर बिना किसी प्रतिरोध के निकल जाता है और आपके शरीर की प्रणाली गंभीर रूप से प्रभावित हो जाती है। एक स्वस्थ नाश्ता तैयार करने और खुद फ़र्क महसूस करने के लिए हर सुबह पाँच मिनट का समय निकालें, लेकिन इनके साथ ही साथ इस बात का ध्यान रहे कि ज़रूरी है कि आप नाश्ते में क्या करें। ऐसा ना हो कि आपके नाश्ते की प्लेट अनहेल्दी फैट से भरपूर हो। तो यह तय करना भी ज़रूरी है कि आप नाश्ते में हेल्दी चीज़ें लें। तो चलिए हम आपको बताते हैं छः high protien breakfast के बारे में। पहला है मेथी का पराठा। हर पराठे का अपना अलग स्वाद होता है, इसी तरह मेथी के पराठे का भी अपना ही स्वाद है। मेथी का पराठा खाने में जितना स्वाद लगता है उतना ही इसे बनाने में भी आसान है। मेथी का पराठा पौष्टिक भरा होता है और बच्चों को कुछ हेल्दी खाने के लिए मेथी का पराठा अच्छा विकल्प है। इसको बनाने में भी सिर्फ 25 मिनट का समय लगता है, इसलिए इसे ब्रेकफास्ट में सर्व करने के अलावा बच्चों के टिफ़िन में भी पैक कर सकते हैं। दूसरा है low calorie oats idli recipe. तीसरा है एक भुर्जी से बनने वाली स्वादिष्ट व्यंजन रेसिपी। चौथा हेल्दी रेसिपी है सोया उत्तपम रेसिपी। पांचवा high protien breakfast में आप मसाला चना रेसिपी भी शामिल कर सकते हैं। अंतिम और आखिरी है एप्पल खीर रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में। हेल्थ की सारी वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। बचपन से पचपन तक हेल्थ की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।